Hello everyone, welcome to Adda247 school. मैं राजेंद्र सांखला। इस सेशन में हम लोग Tulsidas जी द्वारा रचित Lakshman Murcha और राम का विलाप पढ़ेंगे। आप लोगों को पहले तो यही पता होना चाहिए कि Lakshman Murcha और राम का विलाप Tulsidas जी की किस रचना से लिया गया है। तो हमें इस प्रश्न को समझने के लिए अच्छे से हमें रामचरितमानस के सात कांडों में से एक कांड पढ़ना होगा, जिसका नाम है लंका कांड। और लंका कांड से ही जो हम पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है Lakshman Murcha और राम का विलाप, जिसकी भाग संख्या अर्थात पार्ट संख्या हम पढ़ेंगे फोर। इसका मतलब है पार्ट एक, दो, तीन और चार, तीन तक हमने पढ़ लिया। इस सेशन में हम पढ़ेंगे भाग फोर के बारे में, ठीक है। अब जो यहाँ जो तस्वीर दिखाई जा रही है आप लोगों को, इससे आप लोगों को पता चल गया होगा कि हाँ, ये लक्ष्मण जी हैं और ये मूर्छित हैं। जब इन्हें शक्तिबाण लग जाता है तो ये मूर्छित हो जाते हैं और श्री राम इन्हें अपनी गोद में उठा करके जो विलाप होता है वह धीरे धीरे प्रलाप में बदल जाता है। अब इससे पहले मैं बात करूं कि यहाँ Tulsidas जी द्वारा कवितावली के उत्तरकांड से दो कवित और एक सवैया दिया हुआ था, वह भी हमने पढ़ लिया। और Tulsidas जी का जीवन परिचय, कवितावली के उत्तरकांड का सारांश, Lakshman Murcha और राम का विलाप का सारांश भी हमने पढ़ लिया था। उम्मीद करता हूं आप लोगों को बहुत अच्छा समझ में आया होगा। यदि फिर भी कहीं दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में अपने डाउट्स आप लोग पूछ सकते हैं, या आप लोगों को पता है वैसे भी को जो भी आप लोग कमेंट करते हैं हम लोग देखते भी हैं और जो भी आपके डाउट्स हैं वहाँ आप लोगों के आंसर भी मिल रहे होंगे। तो आप लोगों को पता होना चाहिए यह सब कहाँ मिलता है हमें। हमारी पुस्तक है Aaroh भाग दो, जिसे हम आधार या कोर के नाम से जानते हैं, जिसकी अध्याय संख्या की बात करें, चैप्टर संख्या की बात करें तो नंबर आठ है, जिसके लेखक कौन है, Tulsidas. तो इस सेशन में हम Lakshman Murcha और राम का विलाप का भाग चार पढ़ेंगे, ठीक है। सबसे पहले आपसे यही पूछा जाएगा कि Lakshman Murcha और राम का विलाप के लेखक कौन है, तो लेखक कौन है, Tulsidas जी। कौन है भाई, Tulsidas जी। अब देखिए Lakshman Murcha और राम का विलाप से यह जो दिया हुआ है हमारा, यह व्रतान दसानन सुनेऊ अति विषाद पुनि पुनि सिर दुन्हेऊ, व्याकुल कुंभकर्ण पही आवा, विविध जतन करी ताही जगावा। यह क्या है दोस्तों, यह आपकी एक चौपाई छंद है। क्या है, चौपाई छंद। और आप लोगों को पता, पता भी होगा, मैंने बताया भी था कि चौपाई एक मात्रिक समछंद होता है जिसके अंतर्गत चार चरण होते हैं और प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएं होती हैं, ठीक है।
जो यह चौपाई दी हुई है यह क्या है, इसमें क्या बताया है Tulsidas जी ने हमें? जब दशानन, दशानन का शाब्दिक अर्थ होता है रावण, क्योंकि रावण के दस सिर थे, तो रावण को जब यह सब पता चलता है कि जो लक्ष्मण मूर्छित हो गए थे शक्ति बाण से, अब वो क्या हो गए, जिंदा हो गए। किसके द्वारा? जब हनुमान जी संजीवनी बूटी लेकर आते हैं, करुण रस के अंतर्गत वीर रस प्रसंग उत्पन्न हुआ था, हमें याद है। और वेद जी ने तुरंत उपचार किया था। उपचार करने के बाद में लक्ष्मण तुरंत खड़े खड़े हो गए और हंसने लगे, अर्थात मुस्कुराने लगे। यह सब देख करके श्री राम अपने अनुज अर्थात अपने तात या पुत्र, जिसे लक्ष्मण को बहुत सारे शब्दों से उपमित किया गया है, यहाँ पर तात भी कहा गया है, पुत्र भी कहा गया है, बंधु भी कहा गया है, सगे भाई से बढ़कर भी कहा गया है, जिसे के लिए हमें सहोदर शब्द का अर्थ पता होना चाहिए। और सहोदर क्या होता है? एक ही मां के कोख से जन्मे बच्चे। तो यह वृत्तांत क्या है? जब लक्ष्मण के जीवित होने का पूरा किस्सा दशानन के पास पहुंचता है तो वह अपना सिर को बार बार धुनता है। कहने का तात्पर्य क्या है? उसे बहुत ही ज्यादा पछतावा होता है, और पछतावा होता है तो वह अपने भाई जो छह माह तो जगता था, जो छह माह सोता है, जिसका नाम क्या था, कुंभकर्ण, उसके पास चला जाता है, जैसे तैसे करके उसे जगाता है और उसे पूरी कथा बताता है। तो देखिए, वृतांत होता है पूरा किस्सा। वृतांत क्या होता है? किस्सा। यानी कौन सा किस्सा? कि किस प्रकार से लक्ष्मण मूर्छित हो गया था, वह अब जीवित हो गया है। तो पूर्ण जिस प्रकार से उसने सीता माता का हरण किया, उसके बाद सभी वानरों ने बड़े बड़े राक्षसों का मार दिया, तो अब बचा क्या उसके पास? कुछ भी नहीं बचा। अब एक केवल कौन है? कुंभकर्ण है। ठीक है। दशानन, दशानन का अर्थ होता है दस है आनन जिसके। यहाँ बच्चों ध्यान रखना, यहाँ आपका है बहुव्रीहि समास। कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास है, जिसका हम समास विग्रह करते हैं तो क्या हो जाएगा? दस है आनन जिसके। क्या हो जाएगा बच्चों? दस है आनन जिसके, जिसे क्या कहा जाता है? रावण कहा जाता है। ठीक है, याद रखना है आप लोगों को, यदि पूछा भी जाता है, क्योंकि पद्यांश देख करके फिर पूछा जा सकता है आपसे, निम्नलिखित शब्द में रेखांकित या अंडरलाइन किए गए शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होगा या इसमें कौन सा समास होगा। ठीक है, सुनेऊ सुनाता है यानी सुनता है, विषाद दुख की बातें, पुणी पुणी, पुणी पुणी का अर्थ होता है बार बार। क्या होता है? बार बार। सिर धुनेऊ, सिर धुनना एक मुहावरे का प्रयोग भी होता है। सिर धुनने का शाब्दिक अर्थ क्या होगा? पछताना, बहुत ही अत्यधिक दुख होना। तो सिर धुनने का अर्थ क्या हो गया? पछताना। क्या हो गया अभी? पछताना।
व्याकुल व्याकुल, व्याकुल क्या होता है अभी? व्याकुल, ठीक है। कुंभकर्ण, कुंभकर्ण है ही। विविध जतन, विविध होता है अनेक, जतन होता है यतन, यानी कि बहुत सारे प्रयत्न करके, ढोल नगाड़े बजा करके, कुछ भी करके, जैसे हम लोग आज वर्तमान में कहते हैं डीजे बज रहा है, वैसे ही ढोल नगाड़ों के द्वारा कुंभकर्ण को वो जगाता है, बहुत सारे प्रयत्न करके, बहुत सारे जतन यतन करके। ताही जगावा, उसको जगाया। जागा निशीचर, निशीचर होता है बच्चों रात में विचरण करने वाला, रात में विचरण यानी घूमना। विचरण क्या होता है दोस्तों? विचरण करना, घूमना, विचरण करने वाला, या हम कह सकते हैं तो रात में जो विचरण करता है उसे यदि एक शब्द में जानने की कोशिश करें तो उसे कहा जाता है दोस्तों राक्षस। क्या कहा जाता है? राक्षस। मानहु काल देही धरी बेसा, यानी कि ऐसा प्रतीत हुआ कि जैसे जो साक्षात्कार जो मृत्यु के देवता हैं उन्होंने शरीर धारण कर रखा हो। एक बात और ध्यान रखना, जब हम विशेष पढ़ेंगे तो इस पंक्ति में मानहु कालू देह धरी भेसा, यहाँ आपका कौन सा अलंकार हो जाएगा? उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा। याद है क्या? याद नहीं है तो मैं बता देता हूं। जनु मनु मानो जानो, ऐसे कुछ शाब्दिक सॉरी ऐसे कुछ शब्दों का प्रयोग जहां हो जाता है वहां आपका उत्प्रेक्षा अलंकार माना जाता है। कुंभकर्ण भूजा, भूजा यानी पूछते हैं, भूजा यानी पूछते हैं। कहु बाई काहे तऊ मुख रहे सुखाई, ठीक है। तो एक बार वापस देखिए, वृतांत होता है किस्सा, दसानन रावण, विषाद दुखी, पुनि पुनि बार बार, सिर दुनेहु पछताना, व्याकुल व्याकुल, विविध अनेक, जतन यतन, जगावा जगाते हैं, निशिचर राक्षस या रात में विचरण करने वाला, मानहु मानते हैं, कालू काल देवता, देह शरीर। और यहाँ इस पंक्ति में कौन सा अलंकार बताया मैंने अभी? उत्प्रेक्षा अलंकार, ध्यान रखना। भुजा पूछते हैं। शाब्दिक अर्थ समझ में आ गया होगा, एक बार देख लीजिए वापस शब्दार्थ के रूप में। वृत्तांत मैंने बताया अभी, पूरा किस्सा या पूरी बात। दशानन रावण, विषाद दुख, पुनि पुनि बार बार, सिर धुनेऊ पछताना या सिर पीटना, पही पास, कुंभकर्ण राक्षस का नाम या रावण का भाई है ना, उसका नाम है कुंभकर्ण, जो छह माह जगता था और छह माह सोता था। विविध अनेक, जतन उपाय या प्रयास, करी करके, ताही उसे जगावा जगाया।
निशिचर रात में विचरण करने वाला अर्थात राक्षस का नाम है कुंभकर्ण। कालू मृत्यु धरी धारण करके वैसा बैठा है। बुझा पूछा काहू कहो काहे क्यों तब तेरा सुखाई सूख रहा है, सुखाई सूख रहा है। अब देखिए एक एक शब्द का अर्थ हमने पढ़ लिया। अब मैं इसका भावार्थ करने जा रहा हूं, सभी ध्यान से सुनेंगे और एक बार में आपको समझ में आ जाना चाहिए। वैसे मैं दो या तीन बार रिपीट करूंगा क्योंकि मेरा उद्देश्य यही होता है जितने समय मैं अब आपकी क्लास ले रहा हूं उसी समय में आप लोगों को याद होना चाहिए। ठीक है, अब देखिए, यह वृतांत दशानन सुनेऊ अति विषाद पुनि पुनि सिर धुनेऊ। यानी कि यह पूरा किस्सा, कौन सा पूरा किस्सा? लक्ष्मण मूर्छित हो गए थे, अब वो वापस से क्या हो गए, जीवित हो गए हैं। तो यह पूरा किस्सा जब दशानन सुनते हैं तो उन्हें बहुत ही अत्यधिक क्या होता है, दुख होता है और बार बार अपने सिर को क्या कर रहे हैं, पीट रहे हैं कि यह क्या हो गया, कैसे हो गया। क्योंकि लक्ष्मण, उनको तो क्या लग रहा था कि लक्ष्मण मूर्छित हो चुके हैं, मर गए, मृत्यु के प्राप्त हो चुके हैं, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। तो यह पूरा किस्सा सुन करके रावण को बहुत ही अत्यधिक क्या होता है, दुख होता है। पुनि पुनि सिर धुनेउ, यानी अर्थात पुनि पुनि बार बार अपना सिर को पीटता है, अर्थात उन्हें बहुत ही ज्यादा क्या होता है, दुख होता है, पछतावा होता है। एक बात और ध्यान रखना, पुनि पुनि यहाँ आपका पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। कौन सा अलंकार है? पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार। पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार कहाँ होता है? यदि हम शब्द के अनुसार समझें तो पुनर् का अर्थ होता है दोबारा। पुनर् का अर्थ क्या होता है? दोबारा। और उक्ति का अर्थ होता है कथन। यदि कोई भी कथन दोबारा आ जाता है तो वहां पर पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार माना जाता है। ठीक है, आगे देखिए, व्याकुल कुंभकर्ण पही आवा, विविध जतन करी ताही जगावा। अब जो रावण था वह व्याकुल होकर के कुंभकर्ण के पास आता है और अनेक जतन करके, अनेक प्रयास करके, अनेक उपाय करके करी ताही जगावा और अपने भाई को या उसको जगाता है। क्योंकि आप लोगों को पता ही है कुंभकर्ण छह माह तो सोएगा और छह माह जगता था। तो एक बार वापस देखिए दोनों पंक्तियों का एक बार। यह वृत्तांत यानी कि यह पूरा किस्सा दशानन सुनता है और उसे बहुत ही अत्यधिक क्या होता है, दुख होता है, जिसके कारण वह बार बार अपने सिर को पीटता है, अर्थात उसे बहुत अत्यधिक क्या होता है, दुख होता है।
और ऐसे रावण व्याकुल होकर के कुंभकर्ण के पास पहुंचता है और अनेक उपाय करके उसे जगाता है। अब उपाय यहाँ नहीं दिया गया कि नगाड़े बजाया गया है, डीजे, अब उस समय डीजे नहीं हुआ करता था, आज समय आप तुम कहते हो डीजे बज रहा है, तो उस समय तो ढोल नगाड़े ही हुआ करते थे, ठीक है। आगे, जागा निशिचर देख ही कैसा, मानहु काल देह धरी बैसा। और जैसे ही कुंभकर्ण यानी राक्षस जागा तो ऐसा लगा, हमें ऐसा दिखाई दिया जैसे मानहु कालू देह धरी बैसा, यानी कि साक्षात्कार मृत्यु के देवता ने शरीर धारण करके बैठा हो। यानी कि जैसे ही यह राक्षस कुंभकर्ण जाग गया तो हम ऐसा प्रतीत हुआ, Tulsidas जी बता रहे हैं कि ऐसा लग रहा है कि साक्षात्कार जो मृत्यु है, साक्षात जो मृत्यु है वह अपना क्या शरीर धारण करके बैठा है। तो कुंभकर्ण कैसा लग रहा है, मृत्यु का राक्षस तो था ही वो, और ऐसा लग रहा था कि किसी का शरीर धारण करके बैठा हो। कुंभकर्ण भूजा कहु भाई, काये तव मुख रहे सुखाई। अब कुंभकर्ण अपने भाई से पूछते हैं कि हे भाई, तुम्हारा मुंह किस कारण से सूख रहा है, यानी तुमने मुझे जगाया है तो यह जो तुम्हारा मुंह है वह किस कारण से, ऐसा क्या हो गया कि तुमने मुझे जगाया, और जगाने के बाद तो छोड़ दीजिए, लेकिन आपका मुख क्यों सूख रहा है, बताइए मुझे जल्दी से कि आपका मुख क्यों सूख रहा है। आया समझ में? अब देखिए मैं एक एक शब्द का अर्थ न बताते हुए डायरेक्ट भावार्थ करता हूं जिससे आप लोगों को समझ में आ जाए। Tulsidas जी बताते हैं कि जब रावण को यह पूरा किस्सा पता चलता है कि लक्ष्मण मूर्छित या वो जीवित हो चुके हैं तो उन्हें बहुत ही अत्यधिक दुख होता है और बार बार अपना सिर को धुनते हैं, अर्थात उन्हें बहुत ज्यादा पछतावा होता है। व्याकुल होते हुए रावण कुंभकर्ण के पास पहुंचता है और अनेक प्रकार के उपाय करके, जतन करके उसे जगाता है। जैसे ही कुंभकर्ण जागता है तो हमें ऐसा लगता है, देख हमें ऐसा दिखाई देता है कि जैसे काल देवता ने कोई शरीर धारण करके बैठा हो। कुंभकर्ण अपने भाई से पूछता है कि हे भाई, तुम्हारा मुख किस कारण से सूख रहा है, कि तुम्हारा मुंह क्यों सूख रहा है। अब देखिए प्रसंग, प्रसंग किस प्रकार से लिखेंगे, मैंने बताया भी था आप लोगों को कैसे कि सब सबसे पहले पाठ्य पुस्तक का नाम होना चाहिए, उसके बाद लेखक का नाम होना चाहिए, फिर वह जो पद्यांश है, काव्यांश है, किस अंश से लिया गया, किस रचना से लिया गया, किस कविता से लिया गया, उस कविता को लिखना है। और एक बात और ध्यान रखना, जब पाठ्य पुस्तक, लेखक, रचना का नाम लिखते हैं तो हमें एकल उद्धरण चिन्ह लगाना आवश्यक होता है। एकल उद्धरण चिन्ह क्या होता है बच्चों, जैसे हम लिखते हैं ना सिक्स नाइन, सिक्स नाइन करके फिर शब्द को लिख देते हैं, पहले सिक्स लगाते हैं फिर नाइन, तो इसे कहा जाता है एकल उद्धरण चिन्ह। और यदि हम छियासठ निन्यानवे यानी डबल सिक्स डबल नाइन करते हैं ना इस प्रकार से, इसे दोहरा उद्धरण चिन्ह कहा जाता है।
तो जब आप लोग प्रसंग लिखोगे, पाठ्य पुस्तक का नाम, लेखक का नाम, कविता का नाम लिखते हैं, तो उसमें ध्यान रखना है आप लोगों को एकल उद्धरण चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। तो प्रसंग कैसे लिखेंगे कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक आरोह भाग दो के अंतर्गत Tulsidas जी द्वारा रचित रामचरितमानस के लंका कांड में संकलित Lakshman Murcha aur Ram ka Vilap से अवतरित है। लिया गया नहीं लिखना है आप लोगों को। यदि आप लोग 100% नंबर प्राप्त करना चाहते हो तो क्या तो आप लोगों को उद्धृत लिखना पड़ेगा, या आप लोगों को उद्धृत लिखो या अवतरित लिखो, लिया गया नहीं लिखना है, बिल्कुल एक सामान्य बात हो चुकी है, ठीक है। और उद्धृत कैसे लिखते हैं एक बार मैं लिख करके दिखा देता हूं आप लोगों को इस प्रकार से। ऐसा नहीं लिखते हो तो आप लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। हाँ, ये नहीं लिखो तो डायरेक्ट लिखो अवतरित है। क्या लिखोगे? अवतरित है, ठीक है। तो देख लीजिए, प्रस्तुत काव्यांश हमारे पाठ्य पुस्तक आरोह भाग दो के अंतर्गत Tulsidas द्वारा रचित रामचरितमानस के लंका कांड में संकलित Lakshman Murcha aur Ram ka Vilap से अवतरित है, ठीक है। अब उसका सारांश बताना है कि इस काव्यांश में, इस पद्यांश में क्या दिया हुआ है। तो इस काव्यांश में कुंभकर्ण के जग, जागने का वर्णन किया गया, यानी कुंभकर्ण जो उसका भाई था रावण का, उसके जागने का इसमें वर्णन किया गया है। भावार्थ व्याख्या देख लीजिएगा। इस काव्यांश में Tulsidas बता रहे हैं कि जब रावण ने लक्ष्मण के ठीक होने का समाचार सुना, अर्थात पूरा किस्सा सुना, तो उसे बहुत दुख हुआ और अपना सिर बार बार धुनने लगा और रावण व्याकुल होकर कुंभकर्ण के पास पहुंच गया और कई तरह के उपाय करके, जतन करके उसे जगाया। यानी कि इसमें Tulsidas जी क्या बता रहे हैं कि Tulsidas जी बता रहे हैं कि जब रावण को कुम, लक्ष्मण जी के बारे में पता चला तो उसे बहुत अत्यधिक दुख होता है और बार बार अपना सिर पीटता है और व्याकुल होकर के अपने भाई कुंभकर्ण को अनेक जतन करके, अनेक उपाय करके उसे क्या करता है, जगाने की कोशिश करता है और उसे जगा देता है। कुंभकर्ण जागकर बैठ गया और वह ऐसा दिखाई पड़ रहा था मानो काल ने स्वयं ही, अर्थात मृत्यु के देवता ने शरीर धारण कर बैठा हो। कुंभकर्ण ने अपने भाई रावण से पूछा, तुम्हें क्या दुख है भाई, तुम्हारे मुख क्यों सूख रहे हैं? तुम्हारे मुख क्यों सूख रहे हैं, यानी कि तुम्हारा मुख क्यों सूख रहा है। यानी कि जब कुंभकर्ण है वह उठ करके बैठता है तो हमें ऐसा लगता है साक्षात किसी की, किसी का शरीर धारण करके बैठा हो। और वह उठ करके अपने भाई से पूछता है कि हे भाई, रावण से पूछता है कि हे भाई, तुम्हारा मुंह क्यों सूख रहा है, तुम्हारा मुख बुझा बुझा सा क्यों हो रहा है, मुझे बताएं, ठीक है।
अब देखिए विशेष, विशेष में आपको पता ही है भाषा रामचरितमानस की कौन सी है, अवधि है। कौन सी है? अवधि है। और छंद मैंने बता चुका हूं शुरू में ही, स्टार्ट में चौपाई यानी काव्यांश को शुरू करने से पहले मैंने बताया था कि चौपाई छंद है और प्रत्येक चरण में 16-16 मात्राएं होती है और इसमें कुल चरणों की संख्या कितनी होती है, 4 होती है। मानहु कालू देह धरी बेसा में उत्प्रेक्षा अलंकार बताया था ना मैंने, जहां पर इस प्रकार के शब्द आ जाएं, जनु मनु मानो मानहु, ऐसे इस प्रकार के शब्द जहां आ जाते हैं तो वहां 100% कौन सा अलंकार होता है, उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। और पुनि पुनि जिसका अर्थ बार बार है, यहाँ पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार होता है। पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार कहाँ होता है, जब किसी शब्द की आवर्ती हो जाती है और दोनों शब्दों का अर्थ समान होता है तो वहां पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार माना जाता है। और वर्णों की आवर्ती कारण यहाँ कौन सा अलंकार है, अनुप्रास अलंकार। यानी किसी वर्ण की जहां आवर्ती हो जाती है तो वहां कौन सा अलंकार माना जाता है बच्चों, वहां अनुप्रास अलंकार माना जाता है। तो समझ में आ गया होगा यह है चौपाई। नेक्स्ट चौपाई देख लेते हैं हम। सिर धुनना, सिर धुने मुहावरे का प्रयोग किया गया। मैंने बताया सिर धुनना यानी कि पछताना, दुख होना, मुहावरे का प्रयोग किया गया है और रावण के दुख का भी वर्णन यहाँ पर किया गया है। अब देखिए नेक्स्ट चौपाई क्या है। कथा कही सब ते ही अभिमानी, जेही प्रकार सीता हरि आनी। तात कपि ने सब निशिचर मारे, महा महाजोधा संघारे। दुर्मुख सुर रिपु मनुज आहारी, बट अतिकाय एकंपन भारी। अपर महोदर आदिक बीरा, परे समर मही सब रणधीरा। कहने का तात्पर्य यहाँ क्या है, यह भी एक चौपाई है। और जब कुंभकर्ण को अनेक उपाय करके रावण जगा देता है तो उसे जब वह पूछता है कि तुम्हारा मुख क्यों सूख रहा है, मुझे बताओ क्या कारण है, तुमने मुझे जगाने का कारण नहीं बता पा रहे हो, तो कम से कम मुझे ये तो बताओ तुम्हारा मुख सूख क्यों रहा है। तो फिर रावण ने पूरी अपनी करतूत, पूरा किस्सा उसे सुनाया कि किस प्रकार से उसने सीता का हरण करके लाया है और हरण करके लाने के बाद में किस प्रकार से उस हनुमान ने यानी कि वानर ने पूरी लंका को जला दिया है और अब सभी वानरों का जो समूह है बड़े बड़े राक्षसों को भी मार दिया है। और अंत में जो दोहा दिया हुआ है इस अंश का, तो उसमें कुंभकर्ण एक ही बात कहता है, किससे, रावण से, कि हे मूर्ख, तूने जगत जननी माता का अपहरण किया है और अब तू अपना कल्याण चाहता है, तो तुझे कल्याण यानी कि तुझे मुक्ति नहीं मिलेगी, तू जा और श्री राम जी से क्या मांग, क्षमा मांग। ठीक है, अब देखिए एक बार मैं इसका प्रत्येक शब्द का अर्थ बता रहा हूं, ध्यान से समझना सभी। कथा कही यानी पूरी कथा यानी पूरी कहानी कही। सब ते ही अभिमानी, अभिमानी शब्द यहाँ रावण के लिए आया बच्चों, किसके लिए आया, क्योंकि रावण कैसा था, अभिमानी। यदि रावण में घमंड नहीं होता ना दोस्तों तो वह कभी मरता भी नहीं। ठीक है, यही प्रकार सीता हरियाणी, सीता सीता माता के लिए आए हैं। हरियाणी, हरियाणी हरण करना।
तात कपि ने सब निशिचर मारे, निशिचर होता है ये राक्षस। और यहां पर ध्यान रखना, तात आया है कुंभकर्ण के लिए। किसके लिए आया है? कुंभकर्ण के लिए। और वहां जो तात आया था ना, जब श्री राम जी पुकारते हैं कि हे तात अब तुम जग जाओ, तो वहां लक्ष्मण के लिए आया था। ध्यान रखना, गलती नहीं करनी आप लोगों को बिल्कुल भी। महा महा महान महान जोधा, जोधा का शाब्दिक अर्थ होता है योद्धा। क्या होता है? योद्धा। संहारे मार दिए गए, संहारे मार दिए गए। दुर्मुख एक राक्षस का नाम है। सुररिपु देवताओं के दुश्मन, इन देवताओं का दुश्मन, देवताओं का दुश्मन, जिसका नाम क्या था? दुश्मन, यानी दुरांतक। क्या नाम था? दुरांतक। मनुज आहारी, मनुष्य को खाने वाला, जिसका नाम था नरांतक राक्षस। क्या नाम था? नरांतक राक्षस। ठीक है। भट्ट अतिकाय, यानी कि विशाल विशाल योद्धाओं को, अकंपन भारी, यानी अकंपन बहुत ही भारी योद्धाओं को मार डाला गया है। महोदर, महोदर भी राक्षस का नाम है। आदिक वीरा, आदि वीर समर में पड़े हुए हैं। समर यानी युद्ध, समर यानी युद्ध क्षेत्र। मही सब रणधीरा, रणधीर यानी कि मरे पड़े हैं सभी वहां पर, कहां पर? युद्ध के क्षेत्र में। ठीक है। तो शब्दों का यहाँ महत्वपूर्ण शब्द को माने तो यहाँ पूछा जा सकता है कि यहाँ अभिमानी शब्द किसके लिए आया है, तो अभिमानी शब्द बच्चों यहाँ रावण के लिए प्रयुक्त किया गया है। ठीक है। हरि, हरि, हरि का ध्यान रखना, यहाँ भगवान नहीं है, क्योंकि आप लोगों को पता होना चाहिए जब हरि का अर्थ वैसे शाब्दिक अर्थ भगवान होता है। क्या होता है? भगवान होता है। और यदि ई बड़ी मात्रा कर देंगे तो ये हरा रंग हो जाएगा, लेकिन यहाँ हरि का अर्थ होता है हरण। क्या लेंगे हम? हरण लेंगे। ध्यान रखना, हिंदी में कभी भी एक शब्द का एक अर्थ नहीं होता है, बहुत सारे अर्थ होते हैं। जब किसी शब्द के साथ किसी शब्द को जोड़ा जाता है तो उसमें उसके अर्थों का परिवर्तन भी होता जाता है। और कविता में केवल शब्दों का ही खेल होता है, किसी शब्द की जगह उसका पर्यायवाची शब्दों का प्रयोग करना वर्जित है। कहने का तात्पर्य क्या है कि किसी शब्द की जगह उस शब्द का पर्यायवाची शब्द का प्रयोग नहीं कर सकते हम। तो यहाँ हरि का अर्थ हम केवल हरण ही लेंगे। ठीक है। तात शब्द आया कुंभकर्ण के लिए, निशिचर होता है राक्षस, महा महा महान महान संगारे मार दिया गया। दुर्मुख राक्षस का नाम है। सूर्यपु देवताओं का दुश्मन जिसे नरांतक कहा जाता है। मनोजहारी मनुष्य को खाने वाला जिसे नरांतक कहा जाता है। और समर, समर का अर्थ होता है युद्ध। बट अतिकाय बहुत बड़े बड़े। अब देख लीजिएगा शब्दार्थ, कथा कही, कहानी बताई या कहानी कही। ते ही उस अभिमानी घमंड या रावण के लिए प्रयोग हुआ है। जे ही जिस हरिहानि हरण कर लाए, कपिने वानर, सब निशिचर सभी राक्षस। यहाँ यदि मैं कहूँ तो एक शब्द यही ध्यान रखना है और ऐसा कुछ यहाँ पर है नहीं। एक हरि का अर्थ अलग से ध्यान रखना, हरि का अर्थ यहाँ हरण होगा। वैसे हरि का अर्थ मैं बता चुका हूँ, एक तो भगवान होता है, ठीक है, ये हमें ध्यान में रखना है। महा महा बड़े बड़े या महान महान, जोधा योद्धा, ये भी ध्यान रख लेना। संगारे संहार किया या मार दिया गया। दुर्मुख एक राक्षस का नाम है, ये ध्यान रखना भी पूछा जा सकता, जिस पर मैं गोला कर रहा हूँ रेड पेन से, तो उसको आपको याद करना ही करना है, ठीक है। दुर्मुख। सुर रिपु, सुर रिपु, सुर रिपु का अर्थ होता है देवताओं का दुश्मन। जैसे देवांतक, इंद्रजीत, ये सब क्या थे, राक्षस थे ना, ये देवताओं के दुश्मन थे। यानी कि आपको पता है क्या, देवता भी इन राक्षसों से डरते थे पहले, ध्यान रखना। हाँ, क्योंकि शंकर भगवान को जल्दी भोले कहा जाता है ना, वो वो भोला था, तो दो दिन तीन दिन तक तपस्या करके उनको प्रसन्न कर लेते और उनसे फिर मुंह मांगा वरदान ले लेते थे, ठीक है। आशुतोष शंकर जी को कहा जाता है, शीघ्र प्रसन्न होने वाला कौन है, शिव जी है, ध्यान रखना। मनुज आहारी मनुष्य को खाने वाला राक्षस, जैसे नरांतक। भट्ट योद्धा। तो यहाँ देखना, इसको ध्यान रखना है, इसे ध्यान रखना है और इसे ध्यान रखना है, ठीक है। तो सिर रिपु होता है देवांतक इंद्रजीत, जो देवताओं के दुश्मन है। बोलो याद हो गया क्या? देखो एक बार वापस, दुर्मुख एक राक्षस का नाम है, सुररिपु देवताओं का दुश्मन, रिपु यानी शत्रु और सुर यानी देवता, और कौन कौन है वो, जैसे देवांतक और इंद्रजीत। मनुज आहारी मनुष्यों को खाने वाला राक्षस, जैसे नरांतक, और भट्ट योद्धा, भट्ट योद्धा। अतिकाय विशाल शरीर वाला, अतिकाय क्या होता है, विशाल शरीर वाला। अपर अन्य या दूसरा। महोदर, यह भी एक राक्षस का नाम है, महान उदर वाला, उदर होता है पेट, महान बड़ा बड़ा पेट होता है जिसका। आदिक आदि, बीरा वीर, समर युद्ध, मही भूमि या धरती, रणधीरा रणधीर, जो रण में कौशल होते हैं, जो रण में मारे जाते हैं या मरे जाते हैं, रण में युद्ध करते हुए या कौशल दिखाते हुए, पीठ दिखाकर भागने वाले नहीं, ध्यान रखना, यानी रण में यानी युद्ध में कौशल दिखाने वाले, ठीक है। तो अतिकाय क्या होता है, जिसका बड़ा बड़ा पेट, मोटे मोटे जो राक्षस थे उनके लिए आया है। अपर अन्य होता है, महोदर एक राक्षस का नाम है जिसका महाउदर होता है। आदि आदि बीरा वीर समर युद्ध, ये ध्यान रखना। एक तो यहाँ पर रणधीरा ध्यान रख लेना, रणधीर जिसे जो रण में कौशल होते हैं, ठीक है। अब देखिए इसका शाब्दिक अर्थ बता रहा हूं मैं, ध्यान से समझना है आप लोगों को, ठीक है, गलती नहीं करनी है बिल्कुल भी।
देखो, कथा कही सब ते ही अभिमानी, यही प्रकार सीता हरिहानी। यानी कि जैसे ही Tulsidas जी हमें बता रहे हैं, कह रहे हैं क्या कि जैसे ही रावण ने व्याकुल होकर के कुंभकर्ण को जगाया तो कुंभकर्ण ने पूछा कि हे भाई, तुम्हारा मुख क्यों सूख रहा है? तब रावण कहता है, तब अभिमानी रावण पूरी कहानी सुनाता है अपने भाई को कि किस प्रकार से उसने सीता माता का हरण किया है। आया समझ में? देखो, ज्यादा तो हार्ड है नहीं, ये कठिन है नहीं, क्योंकि इससे पहले वाले जितने तो वो तो तुम्हें कठिन लग रहे थे, लेकिन ये तो सीधा सीधा है कि अभिमानी रावण ने पूरी कहानी अपने भाई किसको, कुंभकर्ण को बताया कि किस प्रकार से उसने सीता का हरण करके लाया है। तात कपि ने सब निशिचर मारे। फिर कह रहा है कि हे तात, हे कुंभकर्ण, हे भाई, सारे राक्षस यानी सभी राक्षसों को वानरों ने, कपिन है, वानरों ने, कपिन है क्या होता है, वानर, यानी वानरों ने सब राक्षस को मार डाला है। महान महान योद्धा संगारे और बड़े बड़े योद्धाओं को भी संहार कर दिया, बड़े बड़े योद्धाओं को भी मार गिराया है। दुर्मुख सिररूपु मनुज आहारी, बठ अतिकाय ए कंपन भारी। यानी दुर्मुख सिररूपु मनुज हारी, मनुष्य खाने वाले, दुरांतक मना, सॉरी नरांतक, दुरांतक, ठीक है, और बड़े बड़े शरीर वाले अकंपनों को भी, एक, यानी कि अकंपन जैसे राक्षसों को भी, महोदर जैसे राक्षसों को, आदि वीरों को उन्होंने मार डाला है। और ये सब कहाँ पड़े पड़े हैं? ये सब युद्ध क्षेत्र में, अर्थात जहां पर रणकौशल दिखाया जाता है वहां पर सब मरे पड़े हैं। कहने का तात्पर्य क्या है? कहने का तात्पर्य यही है कि यहाँ रावण अपने भाई को बता रहे हैं क्या कि वानरों ने सभी राक्षसों को मार डाला, बड़े बड़े योद्धाओं को मार डाला, और ये सब कहाँ पड़े हैं? युद्ध क्षेत्र में, यानी अर्थात रणधीरा में पड़े हुए हैं, जहां रण में युद्ध में योद्धा कौशल अपना दिखाते हैं, वहां सब पड़े हुए हैं। अब उसके पास कोई चारा नहीं है। ठीक है, शब्दार्थ हमने पढ़ ही लिया था, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आप लोगों को इनमें। ठीक है, आगे देखिए प्रसंग। प्रसंग आप लिख सकते हो कि प्रस्तुत पद्यांश हमारे पाठ्य पुस्तक आरोह भाग दो के अंतर्गत रामचरितमानस के लंका कांड से Lakshman Murcha राम के विलास में संकलित है, यहाँ से लिया गया है। तो प्रस्तुत काव्यांश हमारे पाठ्य पुस्तक आरोह भाग दो के अंतर्गत Tulsidas द्वारा रचित रामचरितमानस के लंका कांड में संकलित है। Lakshman Murcha और राम का विलाप से अवतरित है। इस काव्यांश में कुंभकर्ण व रावण का वार्तालाप का वर्णन किया गया, क्योंकि इस चौपाई में, इस काव्यांश में, इस पद्यांश में किस किस का, रावण का और कुंभकर्ण के वार्तालाप का क्या किया गया, वर्णन किया गया है। ठीक है, आगे देखिए।
व्याख्या। Tulsidas जी बता रहे हैं कि जब कुंभकर्ण ने अपने भाई रावण से पूछा कि तेरा मुख क्यों सूख रहा है, तब अभिमानी रावण ने पूरी कथा सुनाई। यह भी बताया कि किस प्रकार से सीता का हरण करके लाया है, तब से अब तक की सारी कहानी उसने कुंभकर्ण को सुनाई। यानी कि जब कुंभकर्ण पूछता है अपने भाई से कि तेरा मुख क्यों सूख रहा है भाई, मुझे बताओ, तो वह पूरी कहानी सुना देता है किस प्रकार सीता का हरण किया है और एक शुरू से लेकर अंत तक की पूरी कहानी सुना देता है। रावण ने बताया कि हे तात, वानरों ने सब राक्षसों को मार डाले हैं, यानी कि वानरों ने सब राक्षसों को मार डाले हैं। उन्होंने बड़े बड़े योद्धाओं का भी संहार कर दिया, अर्थात उन्होंने बड़े बड़े योद्धाओं को भी मार गिराया, जिनमें दुर्मुख, देवांतक, नरांतक, अतिकाय, अकंपन और महोदर आदि अनेक वीर युद्ध भूमि में मरे पड़े हैं, अर्थात उन सभी का संहार कर दिया गया है। यानी कि जो बड़े बड़े योद्धा थे, महान महान दुर्मुख, नरांतक, दुरांतक, जिससे देवता भी डरते थे, उन सभी को वानरों ने मार डाला है। भाई अब मेरे पास कोई भी चारा नहीं है, बस तू ही बता अब मैं क्या करूं। अब पहले तो नालायक ने गलती कर दी रावण ने, अब अभी भी वह यदि माफी मांग लेता, इस समय मांग लेता तो शायद श्री राम जी उन्हें माफ कर देते, लेकिन नालायक वह माफी नहीं मांग रहा था। अभिमानी था ना, घमंड था ना, और तुम्हें पता है ना घमंड कैसा भी हो, ठीक है, कभी अच्छा तो हो ही नहीं सकता, कभी सही तो हो ही नहीं सकता। और अभिमानी रावण, अभिमान होने के कारण ही वह मारा गया है। ठीक है, आगे देखिए विशेष की बात करें, भाषा अवधि है, कोई दिक्कत नहीं है हमें इसमें तो। छंद चौपाई यह है तो आपकी कोई भी आ, मतलब कहने का तात्पर्य रामचरितमानस से यदि चार चरण वाला कहीं पर भी आता है, चौपाई आप लिखेंगे, आंख बंद करके लिख देना, सही हो जाएगा। संवाद शैली का प्रयोग हुआ है। संवाद शैली कहाँ हुई अभी? जहां दो आपस में बातें करें, तो यहाँ बातें कौन कर रहा है, वार्तालाप कौन कर रहा है? कुंभकर्ण और अभिमानी रावण दोनों वार्तालाप कर रहे हैं। महा महा में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। कौन सा अलंकार है? पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। वर्णों की आवर्ती कारण अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है, और वर्णों के अनुसार वर्णों की आवर्ती हो रही है तो अनुप्रास हो गई। और रावण की व्याकुलता का वर्णन किया गया, क्योंकि रावण क्या है, बहुत ही अत्यधिक क्या हो रहा है, व्याकुल हो रहा है। तो देखो महान महा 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 यानी बड़े बड़े, महान महान, दोनों शब्दों का अर्थ समान होता है, दोनों एक जैसे शब्द हैं और दोनों का अर्थ भी एक जैसा होता है, तो वहां पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार माना जाता है। बोलो कोई दिक्कत है क्या?
बताओ बच्चों, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ऐसी मैं उम्मीद कर सकता हूं, क्योंकि मैं एक एक शब्द का दो दो तीन तीन बार अर्थ बता रहा हूं आप लोगों को। अब देखिए अंतिम जो हमारे Lakshman Murcha और राम का विलाप, Lakshman Murcha और राम का विलाप, ठीक है, यहाँ से इसका जो अंतिम दोहा है हमारे पाठ्य पुस्तक आरोह भाग दो में, पाठ्य पुस्तक आरोह भाग दो में उसका अंतिम दोहा, और दोहा आप लोगों को पता ही है, एक अर्धसम मात्रिक छंद है। कैसा है? अर्धसम मात्रिक छंद, अर्धसम मात्रिक छंद है, ठीक है, जिसके पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं और दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। ये हमें पता होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए, सुनी दस कंदर बचन तब कुंभकर्ण बिलखान, जगदम्बा हरि आनी अब सट चाहत कल्याण। अब कुंभकर्ण कह रहा है रावण को, ठीक है, तो दस कंदर का अर्थ होगा रावण, क्या होगा? रावण, ठीक है, ध्यान रखना इनको आप लोग। सुनी सुना बचन वचन तब कुंभकर्ण कुंभकर्ण बिलखान बिलखता है, यानी कि व्याकुल मतलब बिलखना होता है ना एक तरह से। जगदम्बा यहाँ आया है सीता माता के लिए, सीता माता। हरि हरण आनी आनी सठ, सठ का होता है मूर्ख, सठ का अर्थ क्या होता है? मूर्ख। क्या होता है अभी? मूर्ख। कल्याण कल्याण, चाहत चाहता है, ठीक है। तो दस कंदर रावण के लिए आया है, जगदम्बा जगत प्लस अंबा, देखो इसका संधि विच्छेद करेंगे ना, ध्यान रखना, जगत धन अंबा, जगत यानी संसार, अंबा यानी माता, तो और यहाँ कौन संधि हो जाती है हमारी? व्यंजन संधि हो जाती है, ध्यान रखना, ठीक है। हरि यानी हरि यानी हरण करना, सठ मूर्ख, कल्याण कल्याण। आ गया समझ में शब्दों का अर्थ, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आप लोगों को। आगे देखिए, दस कंदर दस गर्दन वाला अर्थात रावण, जगदम्बा जगत जननी माता, जगत जननी माता सीता के लिए आए, हरि हरण करके, अनी लाकर, सठ मूर्ख, कल्याण कल्याण या भला। कि अब कुंभकर्ण क्या कह रहा है कि हे मूर्ख, ए भाई तू बड़ा मूर्ख है, तूने इतनी बड़ी गलती कैसे कर दी, सीता माता का हरण कर लिया, जगत जननी माता का हरण कर लिया तूने, अब तू अपना भला चाहता है, अब तेरा भला नहीं होगा, अब तो तू मा, तुझे माफी मांगनी पड़ेगी। लेकिन फिर भी घमंडी रावण ने माफी नहीं मांगी। तो ध्यान रखना यहाँ पे, एक तो ये ध्यान रखना है और एक ये ध्यान रखना है बस, ठीक है। अब देखिए, अब हम कर लें इसका अर्थ कर लेते हैं, शब्द भावार्थ कर लेते हैं हम लोग।
सुनी दस कंदर बचन तब कुंभकर्ण बिलखान, जगदम्बा हरि आनी अब सट चाहत कल्याण। यानी कि रावण के सभी वचनों को सुनकर के कुंभकर्ण बिलखने लगा। रावण के सभी वचनों को, यानी सभी तो पूरी कहानी को, पूरी कथा को, पूरे वचनों को सुनकर के कुंभकर्ण बिलखने लगा। कुंभकर्ण क्या करने लगा? बिलखने लगा। जगदम्बा हरि आनी यानी तूने, यानी कि हे मूर्ख, तूने जगदम जगत की माता अर्थात सीता माता का हरण करके लाया है। हे मूर्ख, अब तू अपना कल्याण चाहता है, अब तू अपना भला चाहता है। यानी कि पूरी कहानी सुनने के बाद कुंभकर्ण कहता है, कुंभकर्ण बिलखता है, कहता नहीं बिलखता है कि तूने जगत जननी माता सीता का हरण किया है, हे मूर्ख, अब तू अपना कल्याण भला चाहता है, अब तेरा भला नहीं हो सकता। ठीक है, शब्दार्थ देख लिया, दस कंदर दस गर्दन वाला, रावण जगदम्बा जगत माता सीता के लिए हरि हरण आनी लाकर सठ मूर्ख कल्याण, कल्याण भला। Tulsidas जी कहते हैं कि रावण की सारी बातें सुनकर कुंभकर्ण बिलखने लगता है, बिलखने लगा और बोला, अरे मूर्ख, तुम जगत जननी माता सीता का हरण करके लाए हो और अब तुम कल्याण अर्थात भला चाहते हो। ठीक है, तो रावण से कहता है कि ये मूर्ख, तूने तो बहुत बड़ी गलती की है, तूने जगत जननी माता सीता का हरण किया है, अब तुम अपना कल्याण चाहते हो, अब वो है असंभव है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को बहुत ही अच्छे समझ में आ गया होगा। इस सेशन में बनने के लिए आप सभी का बहुत ही बहुत धन्यवाद। Thank you so much.